Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जेवियर कॉलेज के यूजी यानी कि यूजी के एंट्रेंस एग्ज़ाम के बारे में, साथ ही आपका कट ऑफ लिस्ट कब जारी किया जाएगा और Selection लिस्ट कब जारी किया जाएगा। और बहुत सारे स्टूडेंट को ये डाउट है यानी कि कन्फ्यूजन है कि कट ऑफ लिस्ट क्या होता है और Selection लिस्ट क्या होता है, दोनों में क्या अंतर है। ठीक है, जैसा कि दोस्तों सिचुएशन है अब तो ना ही के बराबर लगता है कि आपका आ, मतलब कि एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, लेकिन फिर भी वेबसाइट पे अभी तक किसी भी तरह का इन्फॉर्मेशन पब्लिश नहीं किया गया है कि आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होगा। कोई उड़ती उड़ती खबर ला के आपको बोल देगा कि आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होगा होगा तो इसमें आपको मानने वाली ऐसी कोई भी बात नहीं है। और साथ ही मैं आपको बता दूँ, जहाँ तक सिलेबस की बात है दोस्तों, तो 2017-18 तक जेवियर के वेबसाइट पे सिलेबस भी मतलब कि पब्लिश की जाती थी। उसके बाद में आ, मतलब जो वहाँ पे सिलेबस है एंट्रेंस एग्ज़ाम का वो पब्लिश नहीं किया जाता था, क्योंकि मेरे भाई ने खुद 2019 में उसने फॉर्म को भरा था। उसने आ, जब भरा था तो उसने पॉलिटिकल साइंस से फॉर्म को भरा था, ठीक है, तो वहाँ पे सिलेबस अपडेट नहीं किया गया था, ठीक है। तो इस वजह से भी मैं आपको क्लियरली बता सकता हूँ कि सिलेबस जो होता है वह दोस्तों आपका ट्वेल्थ का ही पूछा जाएगा। कहना के मतलब कि आपने फिजिक्स के लिए अप्लाई किया तो फिजिक्स का आपको पूछा जाएगा, साथ ही आपके जो स, आ, मतलब कि सब्जेक्ट है, मैथ्स है, केमिस्ट्री है, उससे भी पूछा जाता है, फिजिक्स से ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से सिलेबस आपका बनता है। दूसरी चीज़ दोस्तों, आपका कट ऑफ लिस्ट जारी किया जाएगा या फिर आपका Selection लिस्ट जारी किया जाएगा, इसमें बहुत ज़्यादा डाउट है। तो इस डाउट को मैं क्लियर कर देता हूँ कि देखिए Selection लिस्ट कब जारी किया जाता है। कहना क्या मतलब कि आपका जेवियर कॉलेज में यूजी का एंट्रेंस एग्जाम होगा तो उसके बाद Selection लिस्ट जारी किया जाता है। Selection लिस्ट में होता है क्या कि आपके रिटन एग्जाम होते हैं, उसमें आपके मार्क्स आते हैं, उसके बाद आपको सेलेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये Selection लिस्ट होता है। इसका मैं एग्जांपल आपको फ़ोटो से दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, वन सेकेंड। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, ये गॉसनर कॉलेज का यहाँ पे ये Selection लिस्ट है, ठीक है, देख सकते हैं provisional selection list for BBA department. यहाँ पे आपका रोल नंबर और नाम रहता है ये सिलेक्शन डिपार्टमेंट का, ठीक है। तो ये सिलेक्शन डिपार्टमेंट हो गया, I mean selection list हो गया। कट ऑफ लिस्ट की बात करते हैं गॉसनर सॉरी जेवियर कॉलेज का। तो देखिए जो कट ऑफ लिस्ट है दोस्तों, तो कट ऑफ लिस्ट कैसे बनाया जाता है इसको आप लोग ध्यान से समझिएगा। कहने का मतलब कि जेवियर कॉलेज फिजिक्स डिपार्टमेंट में 100 सीटें हैं, ठीक है, और एप्लीकेशन फॉर्म आया 1500। तो कैसे कट ऑफ लिस्ट प्रिपेयर किया जाता है, तो देखिए 1500 जो फॉर्म आया है उसका ऑन एन एवरेज मार्क्स देखा जाता है, ठीक है, ऑन एन एवरेज मार्क्स देखा जाता है 85%, ठीक है। तो 85% रिलीज किया जाता है, मतलब 85% कट ऑफ होगा फिजिक्स का। अब देखिए 85% तो बहुत सारे के मार्क्स होंगे ऑन एन एवरेज। उसके बाद फिजिक्स का मार्क्स देखा जाता है, उसमें हाईएस्ट कितने के हैं, फिजिक्स में कितने हाईएस्ट मार्क्स हैं ट्वेल्थ में आपके, फिर आपका केमिस्ट्री का देखा जाता है, मैथ्स का देखा जाता है। उसके बाद आपका जो रोल कोड है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, उसको पब्लिश किया जाता है। इस मतलब कि गौसर कॉलेज में ऐसा है दोस्तों कि आपका अगर आपके 45% मार्क्स हैं तो अगर आप पहले जाते हैं तो आपका एडमिशन हो जाएगा, और आपके 85% मार्क्स हैं, आप लेट से जाते हैं, सीटें नहीं हैं तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। लेकिन जेवियर में ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको roll code, roll number publish किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग एडमिशन के बारे में। तो एडमिशन के दोस्तों मैं आपको कंफर्म बता देता हूं कि अभी एडमिशन नहीं होने वाला है, अक्टूबर सितंबर तक एडमिशन नहीं होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण में इंडियन Railway का जो सर्विस है, ट्रेन की सर्विस है बंद है, इंटर स्टेट ट्रांसपोर्टेशन बंद है, झारखंड से एक ज़िले से दूसरे ज़िले जाने के लिए भी जो बसेस की सर्विस है बंद है, और गवर्नमेंट की ओर से भी कोई एडवाइजरी जारी नहीं की गई है। आपको मालूम है ट्वेल्थ का भी आ, मतलब कट ऑफ लिस्ट आ चुका है जेवियर कॉलेज का, लेकिन एडमिशन का डेट नहीं आया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की ओर से कोई भी गाइडलाइन या एडवाइजरी जारी नहीं की जा रही है जिसमें से बोला जाए कि आपको एडमिशन लेना है। और दोस्तों देखिए सीधी सी बात है, कट ऑफ लिस्ट निकालने के बाद में, एडमिशन डेट निकालने के बाद में बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो झारखंड के अलग अलग ज़िले से हैं और बहुत लोग अदर स्टेट से हैं, जैसे कि कोई बिहार के भी हो सकते हैं, झारखंड के तो होंगे ही, बंगाल के भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से तो ट्रेन बंद है, बसेस सर्विस बंद है और एडमिशन का डेट अभी निकाल नहीं सकती है। इन सभी कारण से अगस्त में तो अब पॉसिबल नहीं है, सितंबर में तो यूजीसी ने कहा है कि आपका लास्ट वीक तक में, मतलब कि सितंबर के लास्ट वीक में आपको एडमिशन लेना है। और फिर ये भी कहा गया है कि लास्ट सेमेस्टर वालों का एग्ज़ाम भी लेना है। तो मैं भी देखिए सितंबर नहीं तो अक्टूबर में आपका एडमिशन होगा, जहाँ तक मेरे को आइडिया लगता है, ठीक है। और इसके बारे में मैं कंफर्म तो नहीं बता सकता, लेकिन एक आपको आइडिया दे सकता हूँ, क्योंकि अभी ट्रेनें बंद हैं, बसेस बंद है, सभी कुछ बंद है, और आपको कोई भी यूट्यूब या मैं या कोई भी आपको नहीं बता सकता कि कट ऑफ लिस्ट जो है वह कब जारी की जाएगी या फिर एडमिशन का जो डेट है कब जारी किया जाएगा। हालांकि दोस्तों ऐसा देखा गया है कि जो डेट है एप्लीकेशन फॉर्म का लास्ट डेट के बाद में एक सप्ताह के अंदर में वो उसका कट ऑफ लिस्ट जो है वह जारी कर दिया जाता है। इस बार भी ऐसा ही होगा, लेकिन एडमिशन डेट के बारे में कहना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल है, क्योंकि हर एक टाइम में कट ऑफ लिस्ट निकालने के टाइम में ही उसका जो डेट है वह आ जाता था दोस्तों, ठीक है। उसी पेज में डेट भी रहता था, कब से आपका एडमिशन होगा, लास्ट डेट क्या होगा, ये सभी कुछ रहता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, ठीक है। तो बार बार आप वेबसाइट को विजिट करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा सकते हैं, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कब आपका एग्ज़ाम होगा, सॉरी कब अगर यूजी का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है तो कब होगा, अगर नहीं होता है तो कट ऑफ लिस्ट कब आएगा, एडमिशन कब आएगा होगा। तो वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा, ठीक है दोस्तों।